कैबिनेट मंत्री सुरेश खन्ना ने कन्नौज के राजकीय मेडिकल कॉलेज का दौरा किया। इस दौरान उन्होंने मेडिकल कॉलेज प्रबंधक से व्यवस्थाओं के बारे में जानकारी ली। मीडिया से बात करते हुए सुरेश खन्ना ने बताया कि हमारी सरकार की प्राथमिकता है कि लोगों को बेहतर स्वास्थ्य सेवाओं का लाभ मिले। उन्नीस से लेकर 2016 तक केवल 13 मेडिकल कॉलेज प्रदेश में थे। 2016 के बाद हमारी सरकार ने प्रदेश में डॉक्टरों की कमी को देखते हुए 30 मेडिकल कॉलेज बनाने की नींव रखी, जिसमें से सात मेडिकल कॉलेज बनकर तैयार हो गए हैं।
की सभी दृष्टिकोण से यहाँ की व्यवस्था को देखने आए। हमने जनप्रतिनिधियों से बात की है, आपके प्रधानाचार्य से बात की, जो फैकल्टी मेंबर्स हैं उनसे बात की है। उसके पीछे एक ही उद्देश्य है कि चिकित्सा भी बेहतर हो और शिक्षा भी बेहतर हो। सन सैंतालीस से लेकर 2016 तक केवल तेरह मेडिकल कॉलेजेस प्रदेश में थे और सन 16 से लेकर अब तक इस बात का ये प्रयास किया गया है कि ज़्यादा से ज़्यादा मेडिकल कॉलेजेस खोले जाएं, जिससे हमारे पास डॉक्टर्स की जो कमी की बात हो रही है वो न हो। पूर्व के दशकों में इस बात पर चिंता की गई होती तो शायद डॉक्टर्स की इतनी कमी नहीं होती, लेकिन मोदी जी की और Yogi जी की सरकार में इस बात की चिंता भी की गई और उसको मूर्त रूप भी दिया गया। 2019 में ही हमने 700 एमबीबीएस में प्रवेश नए मेडिकल कॉलेजेस में दिए, उसमें पांच स्वशासी हैं और एक ग्रेटर नोएडा और एक बदायूं। तेईस मेडिकल कॉलेजेस पाइपलाइन में है, अर्थात आठ मेडिकल कॉलेज निर्माणाधीन है। तेरह मेडिकल कॉलेजेस का अभी अभी स्वीकृति मिली है भारत सरकार से। हमारी ये कोशिश है कि जो डॉक्टर्स की कमी प्रदेश में है उसको हर हालत में हम दूर करें।
JNU हिंसा और महंगाई को लेकर मंत्री सुरेश खन्ना ने बयान दिया। उन्होंने कहा कि JNU हिंसा मामले में गृह मंत्री ने रिपोर्ट मांगी है, सबको न्याय मिलना चाहिए।
सुविधाएं जब बढ़ेंगी तो थोड़ा बहुत ये भी संभव है।
सुविधाएं भी तो नहीं मिल रही हैं, जनता त्राहि त्राहि कर रही है, पेट्रोल बढ़ रहा है, डीजल बढ़ रहा है, अब स्टैम्प ड्यूटी बढ़ाने की बात हो रही है, दस गुना की बात हो रही है।
आपने तो पढ़ा होगा कि स्टैम्प ड्यूटी अभी बढ़ी नहीं है, लेकिन आवश्यकता महसूस की जा रही है, क्योंकि हर क्षेत्र में मांग इस बात की ज़्यादा है कि पैसा बढ़ाया जाए। एक तरफ तो आप कहते हो बढ़ाएं, सब काम पूरे करें, तो उसके लिए कहीं ना कहीं हमको ये निर्णय लेना पड़ते हैं।
JNU हिंसा को क्या कहेंगे आप जो कल हुई है?
जी देखिए, जेएनयू की हिंसा, उसके बारे में हमारे गृह मंत्री ने रिपोर्ट तलब की है। हम हर स्तर पर चाहते हैं कि न्याय हो और न्याय के, न्याय की जो प्रक्रिया है वो अपने आप में पूरी होनी चाहिए। उन्होंने रिपोर्ट मांगी है, जो दूध का दूध, दूध पानी पानी होगा।
शिक्षा के मंदिर में जो राजनीति।
इस दौरे पर कैबिनेट मंत्री सुरेश खन्ना ने मेडिकल कॉलेज प्रबंधक को खामियों को दूर करने के भी निर्देश दिए। साथ ही उन्होंने सफाई व्यवस्था के लिए उन्हें सचेत किया। कन्नौज से नित्य मिश्रा की रिपोर्ट।